Roohani Taalimaat वहदत। हज़रत मोइनुद्दीन चिश्ती अपने कलाम में लिखते हैं, ना कहे कि कसरत दुनिया में वहदत ही नहीं, गर चश्मे दिल से देखे तो हर जगह दिखता है वही। गर वहमो गुमा है मैं और तू का तुझे, निकल इस खाम ख्याली से मैं और तू सब हैं वही। कहाँ है फ़र्क साकी की शराब और जाम में, मोइन लब ना हिला रूहे अंजुमन है वही। यह गज़ल वहदत की एक खूबसूरत मिसाल है। इस कायनात में जो कुछ है उस एक खुदा से है, जो कुछ है उसमें खुदा का नूर समाया हुआ है। इंसान के अंदर भी वही है, उसी का नूर ज़र्रे ज़र्रे में समाया हुआ है। मैं, तू, अपना पराया सिर्फ वहम है। हर एक शय उसी से जाहिर हुई, उसी का हिस्सा है। इसीलिए आप कहते हैं कि शराब भी वही है, जाम भी वही है, साकी भी वही है, इस महफिल की रूह भी वही है। किताब कशफुल असरार में ख्वाजा साहिब कायनात की रचना का राज बताते हुए कहते हैं कि खुदा ने जब अपने आप को जाहिर करना चाहा तो हर चीज़ जिसका कोई वजूद नहीं था उसे वजूद में लाया गया। उसने आग, हवा, पानी और ज़मीं को बनाया। फिर इनसे नबातात यानी जड़ी बूटियां, पेड़ पौधे, हैवानात यानी पशु आदि इंसान बनाए। पूरी तरह से पाक इंसान नूरे मोहम्मदी कहलाया। इस तरह सारी कायनात रब के नूर से जाहिर हुई। सूफ़ी फ़कीर इसे वहदत उल वजूद भी कहते हैं, यानी सारी कायनात में वही समाया है। नूर तेरा कुल कायनात में जाहिर हुआ, नूर से तेरे ज़मीं आसमां पैदा हुआ। तू खुद ही है मरकज़ सारे वजूद का, कायम है जहां तेरे ही नूरो मेहर से। हर जिस्मो जां में अव्वल भी तू, आखिर भी तू, जाहिर भी बातिन भी, है सारे जहां में तू ही तू। इंसान की हस्ती का आधार भी अल्लाह और सारी कायनात को बनाने वाला भी अल्लाह है। वही सबका आदि है, वही अंत है। जब कायनात नहीं बनी थी तब भी अल्लाह मौजूद था। कायनात ख़त्म होने के बाद भी अल्लाह ही कायम रहेगा। हकीकत एक है, खालिक यानी खुदा और खल्क यानी कायनात में कोई फ़र्क नहीं है। उसकी सजाई हुई कायनात में बेशक कसरत यानी द्वैत दिखाई देती है, लेकिन यह नज़र का धोखा है।
ख्वाजा साहिब कहते हैं, यह ख्याल करना कि मैं हूँ, मेरी हस्ती है और अल्लाह ताला की भी हस्ती है, गुमराही है। दो वजूद नहीं, बल्कि सिर्फ एक है और वो हक ताला का है। जब तक तू अपने आप को देखता रहेगा, खुदा को ना देखेगा। जब खुद को दरमियान में नहीं देखेगा, तब खुदा को देखेगा। दो नहीं है, चाहे सबको हक कहो या रूह। आप अपने कलाम में नज़र के इस धोखे को लेकर सवाल उठाते हैं, या अल्लाह, दिल के आईने में झलकता है नूर जिसका, वो कौन है? हुस्न ज़ाहिर है तो फिर पर्दे के अंदर कौन है? खाली जब उससे नहीं एक ज़र्रा भी कायनात का, फिर दो आलम में सिवाय उसके जलवा नुमा कौन है? एक है आफताब मगर मुख्तलिफ ज़र्रों में है, मुख्तलिफ यानी अलग अलग रूप में। एक है आफताब मगर मुख्तलिफ ज़र्रों में है, हर एक सूरत में रोशन नूर है जिसका, वो आखिर कौन है? इन शेरों में सवाल उठाया गया है और साथ ही जवाब भी दिया गया है कि कुल कायनात में वही जुदा जुदा सूरत और लिबास में ज़ाहिर है। आप मिसाल देते हैं कि जैसे सूरज एक है लेकिन उसकी रोशनी हर जगह दिखाई देती है, उसी तरह उस एक खुदा का नूर ज़र्रे ज़र्रे में समाया हुआ है। अपनी 116वीं गज़ल में भी आप यही ख्याल पुख्ता करवाते हैं। ज़ाहिर में जो है बातिन वो कौन है, जो ना आए समझ और अक्ल में, आखिर वो कौन है? खल्क में सिफत हर चीज़ की ज़ाहिर हुई, सिफत की हद से है जो बाहर, वो कौन है? ना खबर रखे बदन, ना जान को कोई असर हो, फिर भी रूह की तरह है जो ज़ाहिर और निहा, वो कौन है? जब रगे जां में रवा है शहदो शीर की तरह तू, मेरी शीरी जान में है जो हमराए जान, वो कौन है? हिज्र के गम में आशिकों का दर्दमंद भी तू है, फिर वस्ल में पाए आराम जिससे आशिक, वो कौन है? वही सिफत बनकर ज़ाहिर होता है, वही सिफत की हद से परे है, वो अक्ल और समझ की पकड़ से परे है। ना जिस्म को उसकी समझ है, ना रूह को। दोनों के वजूद का आधार वह एक है। जिस्म के रोम रोम में भी उसका नूर समाया हुआ है और रूह की जान भी वही है। कायनात के ज़र्रे ज़र्रे में मौजूद होने के बावजूद भी वह उससे परे है।
वही आशिकों को जुदाई की आग में तड़पाता है, वही विसाल का सरूर भी देता है। इसीलिए आप होशियार करते हैं कि इस कायनात में हर तरह का मैं, तू, भ्रम है, क्योंकि हर सूरत के पीछे असल में उस एक का नूर समाया है। दरमियान लाओगे कब तक मैं और तू को ए मोइन, जब मैं और तू हैं वही, फिर दूसरा अब कौन है। अपने आप को वहदत का पुजारी बताते हुए आप लिखते हैं, देखा है मैंने बुत में भी बुतगर के हुस्न को, वहदत असल है यही, इसी को पूजता हूं मैं। ऐ साकिए वहदत, मुझे यह जामे मैं कैसा दिया कि हर घड़ी दिल से मेरे आती है हू हू की सदा। ख्वाजा साहिब कहते हैं कि मैं दुनिया की शक्लों से इसलिए प्यार करता हूँ क्योंकि उनमें मुझे खुदा नज़र आता है। मैं कसरत यानी द्वैत की नहीं बल्कि वहदत की पूजा करता हूँ। जब से मैंने तुझसे इश्क किया है, हर चीज़ में तू ही तू नज़र आता है। जब से तूने मुझे वहदत की शराब पिलाई है, मुझे दिल में हू की हूक सुनाई देती है। कुरान शरीफ में भी अल्लाह को रब्बुल आलमीन कहा गया है। वह रब जो सारी कायनात का परवरदिगार है। नेक बद सभी में वही मौजूद है। चाहे कोई खुदा में यकीन करता है या नहीं, सभी उसी से जुड़े हैं। इंसान को आईना बनाकर खुदा उसमें अपना जलवा देख रहा है। सारी कायनात में उथल पुथल करने वाला भी वही है। नेक और बद से भरी है दुनिया, सब इसी के जलवे हैं। मोमिन और काफिर जुड़े हैं सभी नूरो नार से। खुद को देखने के लिए उसने इंसान को आईना बनाया, फिर खुद ही करे उथल पुथल, हैरान हूं उसके काज से। आप मंसूर का हवाला देते हुए कहते हैं, वो ना थी मंसूर की आवाज़ तख्ताए दार पर, खाक के उस जिस्म में अल्लाह की आवाज़ देख। जब अनल हक था जुबां पर, होश में था मंसूर कब, सूली पर उसके अंदर सिवाय अल्लाह के कोई गैर न था। मंसूर के अंदर बैठकर अनल हक का नारा लगाने वाला भी खुदा था और सूली पर चढ़ाने वाला और चढ़ने वाला भी वही था। आखिर आप कहते हैं कि सिवा अल्लाह के दोनों जहान में और कोई नहीं, वही था, है और होगा। उसका नूर कायनात के हर ज़र्रे में है। उसकी वहदत का राज हमारी अक्ल, दलील और सोच से परे है।
जाहिर हुआ तेरी ही हस्ती से हर वजूद, जो था, जो है, जो होगा, छुपा और जाहिर जहां में। सिवा अल्लाह के दर नहीं कोई दरमियाने दो जहां, हैं सो दलीले पर कोई इस राज से वाकिफ़ कहाँ। यही वजह है कि वहदत की कैफियत को लफ्ज़ों में बयान करना मुश्किल है। ख्वाजा साहिब फरमाते हैं कि वहदत की हालत में पहुंचकर इंसान हर तमन्ना, हर शौक़, हर दायरे से ऊपर उठ जाता है, हर हादसा बेमायने हो जाता है। रुखे मंसूर का हुआ कुछ इस तरह से दीदार, हर तफसील और नुत्को बयां से गुजर गया। ये अजब है कि खुद ही नुक्ता हूँ, खुद ही दायरा, मगर ज़माने की गर्दिश के दायरे से गुजर गया। पहुँच कर बारगाहे कुदस में जो है मेरी मंजिल मकसूद, मैं दोनों जहां के हादसों से गुजर गया। देखा मोइन ने आज खुली आंखों से तेरा हुस्न, कि जन्नत और बहिश्त के वादों से भी गुजर गया। अपनी मंजिल मकसूद पर पहुंचकर रूह खुदा से विसाल हासिल कर लेती है, अपना पराया सब खत्म हो जाता है। अंगूठी के ऊपर जड़ा था मोती चमकता हुआ, होकर जुदा वो अंगूठी से हुआ अपने असल में निहा। खुदा की ज़ात में गुम होकर न गुनाह बाकी रहे न बंदगी। कैफियत हुई ऐसी कि मैं उसमें और वो मुझ में समा गया। रूह और रब। शहनशाह के हाथों से उड़ा है तू ए बाज, सिवाय शाही महल के तू किसी और उड़ान न भरना। ख्वाजा साहिब रूह को उसकी असलियत बताते हुए आगाह करते हैं कि तू शहनशाह रब के हाथों से उड़कर आया बाज है और तेरा मकसद इस दुनिया से निकलकर उस शाही महल अपने मंजिल मकसूद की ओर उड़ान भरना है। कुरान शरीफ के हवाले से ख्वाजा साहिब ने रूह और रब के रिश्ते के गहरे राज को अपने कलाम में बयान किया है। नूर अल्लाह का हुआ है ज़ाहिर तेरे लिए, अलस्तु बी रब्बिकुम का जब तूने इकरार किया। कुरान शरीफ की आयत है, अलस्तु बी रब्बिकुम, यानी रब ने रूहों से पूछा, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? उन्होंने जवाब दिया, कालू बला शाहिदना, यानी बेशक तू हमारा रब है। इस दिन को रोज़े मिसाक यानी इकरार का दिन कहा जाता है। इस तरह रब और रूह का रिश्ता रोज़े अज़ल यानी कायनात के शुरू से कायम हो गया और हर रूह रब में वापस जाकर मिलने की हकदार बन गई।
तू बंदा मेरा, मैं रब तेरा, है यही काफ़ी कयामत में कि ख़त्म हो जाता है वहाँ माँ बाप का रिश्ता। इसीलिए इंसान के जामे को अशरफुल मखलूक़ात कहा जाता है, यानी वो जामा जो कायनात का सबसे अव्वल जामा है, जिससे खुदा ने एक ख़ास रिश्ता जोड़ा हुआ है। ऐसा रिश्ता जो दुनिया के कच्चे रिश्तों से कहीं ऊपर है, जो कयामत में भी कायम रहेगा। कज़ा के दर्जी ने चाहा कि सिले खास लिबास, ज़ाहिर इस लिबास में तेरे मेरे रिश्ते की डोर है। ख्वाजा साहेब वहदत का एक और खूबसूरत राज बताते हुए कहते हैं, आदम का ना आलम का था नामो निशां, वहदत के खेमे में खुदा का हमनशी तू ही तो था। जब कायनात और आदम का सृजन नहीं हुआ था, तब भी रूह रब के साथ थी। इसलिए जब रब ने आदम को बनाकर उसमें अपनी रूह फूकी और उसे अपने से मिलाप का हक भी दे दिया, तब उस समय फरिश्तों को भी आदम को सजदा करने का हुक्म दिया। खास अपनी रूह से इंसान में चमका है वो, वरना कब करते फरिश्ते सजदा आदम को वहाँ। सजदा आदम को हरगिज ना करते फरिश्ते अर्श पर, देखते वो गरना जिसमें ज़ाहिर नूरे खुदा। इसलिए आपने रूह को कभी शहंशाह के महलों का बाज तो कभी वसल के बाग की बुलबुल कहा है। आशियाना शहबाज का था कभी बुलंदियों पर, खाके जिस्म की वजह से दलदल में फंसा हूं मैं। बुलबुले इश्क तो है सारे आलम से आज़ाद, परिंदा होशियार है वो उलझा जो दिल के जाल में है। ख्वाजा साहिब मानते हैं कि रब की जुदाई में रूह इस दुनिया में तड़प रही है, इस जिस्म की कैद में फंसी हुई है और आज़ाद होकर वापस शाही महल की ओर उड़ान भरना चाहती है। जब से बागे वसल से आई है कैदे जुदाई में, रोती है वो अपने वतन की याद में सुबह मसा। ए बुलबुल, महफिले दुनिया में कब तक रोती रहेगी, तोड़कर हक की मदद से हो इस पिंजरे से जुदा। जुदाई में तड़प रही रूह की हौसला अफजाई करते हुए आप कहते हैं कि तू दुनिया की महफिल में कब तक परेशान रहेगी। खुदा की रहमत के सहारे शरीर का पिंजरा तोड़कर अपने असल की ओर उड़ान भर। आपने इस जिस्म को रूह और रब की जुदाई की वजह और साथ ही इस खाकी वजूद को रब के विसाल का ज़रिया भी माना है। इस बारे में आप हज़रत यूसुफ की मिसाल देते हैं। चाक दामन से यूसुफ की जुदाई का पाया दुख याकूब ने, आखिर में पैगाम वसल का उसके पहरन से ही याकूब को मिला।
हज़रत यूसुफ के भाई उसे कुएं में फेंक कर उसके कपड़ों को खून से सान कर पिता याकूब के पास ले गए और बोले कि यूसुफ को भेड़िया खा गया है। इस तरह यूसुफ का लिबास पिता के लिए जुदाई के दर्द की वजह बन गया। कई सालों बाद जब हज़रत यूसुफ मिस्र के बादशाह बने तो आपके भाई मिस्र में अनाज खरीदने गए। यूसुफ ने उन्हें पहचान लिया। आपने अपना एक लिबास पिता के पास भेजा। यह लिबास ही पिता के लिए खुशखबरी का सबब बन गया। इस तरह यह शरीर ही रूह को खुदा से जुदा करता है। बाज मेरी रूह का फंसा है आबो गिल के जाल में, गर बुलाए खुद इसे आज़ाद हो जाए तन मेरा। लेकिन यह फानी शरीर ही उससे विसाल का जरिया भी है। यह ना देख कि तू खाकी है और खाक है अंधेरा, देख तो तू ही है आईनाए जमाल खुदा का। आप आदम को इस कायनात में लाने के पीछे खुदा का मकसद बताते हैं। यह पूंजी जिंदगानी की बड़ी ही बेशकीमती है। रहा गाफिल जो भी इससे जिंदगी बर्बाद करता है। आलमे पाक से यह दिल ज़मीं पर आया है, जाएगा फिर वहीं पर, उलझा अभी जाल में है। यह इंसानी जामा बड़ा बेशकीमती है। जो इस जामे में खुदा के विसाल के मकसद को नहीं समझता, वो अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर देता है। यह रूह मकाम हक से यहाँ आई है और इस दुनिया की लज्जतों के जाल में फंस गई है, पर इसका मकसद वापस अपनी मंजिल पर पहुँचना है। रूह, रब और इंसानी जामे का रिश्ता और मकसद बताते हुए आपने एक मजलिस में फरमाया, आदम इबादत करे, यानी मेरी याद दिल में बनाए रखे। यह जान ले कि मैं हमेशा इस इंसानी जिस्म में मौजूद हूँ। वह मुझे दिल से मोहब्बत करे। मैंने इसी मकसद से उसे बनाया ताकि मुझे पहचान सके, मेरी सिफत करे और मुझसे मोहब्बत करे। आप बंदे की तरफ से दुआ करते हैं कि खुदा रहमत करके कसरत से निकाल कर वहदत में ले आए तो इंसान की हालत में इनकलाब आ जाए। मेरा फ़ानी लिबास गर जुदा करे तू तो क्या हो, करे जो अपने राज ज़ाहिर मुझ पर तो क्या हो। आप इश्क के ज़रिए मौला के नूर को देखने की ताकीद करते हैं, क्योंकि इंसानी जिस्म की असलियत रूह है और रूह की असलियत रब है और रब का वजूद इश्क है।
इश्क ही मज़हब है मेरा, न माने तो देख तू कि किस कदर मेरे एतबार का इकरार चमके है। इश्क, यह हकीकत है कि इश्क इलाही इंसान की ज़रूरत है और इस इश्क का दस्तूर भी निराला है। सूफ़ी दरवेशों का मानना है कि इश्क खुदा की बख्शिश है। बंदा सोचता है कि वह खुदा से इश्क करता है, लेकिन बंदे से पहले खुदा उससे इश्क करता है, बल्कि इश्क की शुरुआत ही खुदा से होती है। होकर मतवाला मोइन आया है बज़्मे अज़ल से, कि हक ने शराब इश्क का था जाम पिलाया। कि खुदा ने कायनात के शुरू में इश्क का जो एक जाम पिलाया था, मैं आज भी उसी के नशे में मस्त हूँ। इलाही इश्क दुनियावी इश्क से बिल्कुल अलग है। रब के आशिक खुद नहीं उससे प्यार करते, बल्कि रब उनके अंदर इश्क पैदा करता है। खुदा की रहमत के बिना यह इश्क हो नहीं सकता। यह उसी तरह है जैसे सुई को अपनी तरफ खींचने का काम चुंबक करता है। सुई में ताकत नहीं है कि चुंबक के पास पहुंच जाए। ख्वाजा साहिब फरमाते हैं, मैं उससे मोहब्बत करता हूँ, वो मुझसे मोहब्बत करता है, इसका शोर क्यों? गर उसकी तरफ से मोहब्बत की इब्तदा ही नहीं है। इश्क की तहरीर हर एक जिस्म पर है खिंची, जो अदम से इस फ़ानी जहां में आए हैं। अदम यानी परलोक। वो इश्क ही नहीं जिसकी शुरुआत खुदा से ना हो। दुनिया की हर रूह अदम से अपने लिए इश्क का शाही परवाना लिखवा कर इस कायनात में आती है। खुदा की भेजी हर रूह अपने साथ इश्क लेकर आती है। कोई भी रूह इश्क के दायरे से बाहर नहीं। इश्क का यह सिलसिला कब, कहाँ और कैसे शुरू होता है, कुछ पता नहीं। जुनून है ये कैसा जो सर चढ़कर बोलता है, न जाने सिलसिला इसका शुरू कहाँ से होता है। इलाही इश्क की कशिश इतनी ज़ोरदार होती है कि आशिक पर एक जुनून छा जाता है। ख्वाजा साहिब फरमाते हैं कि मेरा दिल तिनके की तरह नहीं है, यह बड़ा शक्तिशाली है। खुदा के इश्क की कशिश ही इस पर्वत को हिला सकती है। कशिश ऐसी है तेरी कि कोहे दिल भी हिल जाएं, वरना यह दिल कोई तिनका नहीं जो हवा से हिलता है। रब रूह को इस कायनात में भेज ज़रूर देता है, पर रूह पर हमेशा अपनी नज़र रखता है। रूह अगर कभी खुदा से दूर हो भी जाए, उसे भूल भी जाए, पर रब उसे कभी नहीं भूलता। उसकी रहमत से रूह फिर इश्क के दायरे में आ जाती है। नाज से है वो अलग, फिर भी ये दिल कहता है, देखता है मुझे छुपी नज़रों से वो यार अभी।
आप समझा रहे हैं कि खुदा का इश्क दब सकता है, पर कभी नाश नहीं होता, क्योंकि रब की हमेशा यही कोशिश होती है कि वो रूह को इस दुनिया से अलग करके अपने इश्क में समेट ले। आशिकों को मैं पिलाकर खींचता हूँ अपनी ओर, वो नहीं आते तो मैं परेशान होकर खुद जाता हूँ। इसलिए ख्वाजा साहिब ने अपनी मजलिसों में इश्क के बारे में फरमाया है, इश्क कोई सोचकर किया गया जज्बा नहीं है, यह खुद ब खुद हो जाता है और फिर अपने आप खास अंदाज में जाहिर होता है। इश्क में कोई हिसाब किताब नहीं होता, यह कहीं बाहर से लादा नहीं जाता। इश्क की पैदाइश अंदरूनी है, यह कुछ खास लोगों पर ही जाहिर होता है। इश्क कोई सौदा नहीं, यह ज़मानो मकां यानी समय और स्थान की हद से परे है। इसलिए जब कोई इश्क करने वाला यह दावा करे कि जिससे वह इश्क करता है उस पर उसका हक है, तो वह अपनी जगह से गिर जाता है। सच्चा आशिक कभी दावा नहीं पेश करता, क्योंकि जो सच्चे इश्क में गिरफ्तार हैं उसकी क्या मजाल कि वह दावाए मोहब्बत पेश करे। जो इस बात पर कायम रहा वही कामयाब हो गया समझो। सच्ची मोहब्बत करने वाले वे लोग होते हैं जिनका दिल खुदा के जिक्र के सिवाय और कुछ नहीं सुनता। इश्क सच्चा मज़हब है। रब का इश्क ही सच्चा मज़हब है। इश्क ही मज़हब है मेरा, न माने तो देख तू कि किस कदर मेरे एतबार का इकरार चमके है। इश्क रूह की बुनियाद है, क्योंकि रूह ने कायनात की रचना वाले दिन रब से इकरार किया था कि मैं तेरे सिवा किसी और से प्यार नहीं करूंगी। रूह के अंदर उस इकरार का नूर चमक रहा है। हज़रत शम्स तबरेज़ कहते हैं, कुफ्रो इस्लाम कनु आमदा ओ इश्क अज़ तुस्त, काफिरे राह की कुशद इश्क ज़ी कफ़ार मगीर। कुफ्र और इस्लाम या फिर दूसरे धर्म तो बाद में आए हैं, पर खुदा का इश्क अज़ल यानी अनादि काल से भी पहले का है। अगर किसी काफिर का दिल इश्क से घायल हो जाए तो उसे काफिर ना कहो। यह समझना कि किसी खास मज़हब के लोग ही रब के इश्क के हकदार हैं, बिल्कुल बेसमझी है। इलाही इश्क बाहरी भेष या पहनावे से ऊपर है। ना कोई हिंदू जनेऊ डालकर सच्चा हिंदू बन सकता है, ना कोई सूफी खिरका पहनकर सच्चा सूफी बन जाता है। फ़र्क ना करती है असल मकसद से ये रस्म, चाहे कोई काबा से चाहे मंदिर से आए हैं।
बड़े बड़े परहेजगार इस वहम का शिकार हो जाते हैं कि जन्नत और बहिश्त के सुखों से बढ़कर कोई सुख नहीं। वे इस बात से वाकिफ़ नहीं हैं कि इश्क से बढ़कर कुछ नहीं। बादाए जन्नत के नशे में ही मर गया जाहिद, गुमा उसको था कि उसके सिवा और कोई शराब नहीं। जब तक दिल में खुदा का नूर नहीं चमकता, हर तरह की शरीयत या कर्मकांड बेमायने हैं। दुनिया के हर इंसान में इश्क मौजूद है। इबादत गाहों में तू करता है मेरी तलाश, इन पर्दों से निकल आ सरे बाजार हूँ मैं। इसलिए ख्वाजा साहिब फरमाते हैं, जला दे इश्क की आग में सूफी रेशमी खिरका, कि इसके हर एक तार में सैकड़ों जुन्नार चमके हैं। जिस इंसान के अंदर इश्क जाहिर हो जाता है, फिर चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान, इस दिल के सफ़र का राही बन जाता है। सच्चा ईमान, सच्चा मज़हब रब का आशिक होने में है। यही वजह है कि सच्चे आशिक को कभी कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। गर दस्ते मौत टुकड़े टुकड़े कर दे इस वजूदे महल के, असल बुनियाद मोहब्बत को खलल पहुंचे कहाँ। महबूब की मोहब्बत का सरूर। इलाही इश्क में अपनी हस्ती को नीस्तो नाबूद करना पड़ता है। आप अपने कलाम में फरमाते हैं, हस्ती और नीस्ती वो अपनी खुद खो बैठा। आशिकी के सरूर की मिसाल देते हुए आपने अपनी मजलिसों में फरमाया है, एक बार सफ़र करते हुए किसी जंगल से गुजर रहे थे कि आपने वहाँ एक दरवेश की लाश पड़ी देखी जो हंस रही थी। आपने पूछा, तुम्हारी तो मौत हो चुकी है, अब क्यों हंस रही हो? उसने जवाब दिया, खुदा की मोहब्बत में ऐसा ही होता है। दुनिया के ख्याल तो सब मिट चुके हैं, मगर अपने दोस्त को अब भी देख रही हूँ। हमारा अपने आप पर कोई इख्तियार नहीं, बस उसके जलवों में गुम है। ख्वाजा साहिब ने हज़रत बायज़ीद का हवाला देते हुए फरमाया है, जब उन्होंने खुदा से अर्ज़ की, ए खुदा, बायज़ीद को दिले सादिक यानी सच्चा दिल दे दे। सुबह के वक्त आवाज़ आई, ए बायज़ीद, मेरे अलावा दूसरी चीज़ भी मांगता है? जब तू मुझे मांगता है तो तुझे दिले सादिक से क्या काम? इसके बाद ख्वाजा साहिब ने फरमाया कि इश्क हकीकी का मज़ा वही जान सकता है जो इस रास्ते पर चले। हज़रत राबिया बसरी का हवाला देते हुए आपने फरमाया।
उनका कहना था कि अगर दुनिया मुझे आग के भड़कते शोलों में भी झोंक दे और मैं सिर से पैर तक आग के शोलों में जल जाऊं, इसके बावजूद अगर मेरे दिल में सब्र का ख्याल भी आए तो ये दावाए मोहब्बत झूठा है, क्योंकि अगर तेरी मोहब्बत में खोई हूं तो आग का एहसास भी नहीं होना चाहिए। आप बड़े खूबसूरत ढंग से अपने कलाम में फरमाते हैं कि बेशक मैंने इश्क के गहरे राज़ों के बारे में कई इशारे किए हैं, लेकिन यह राज बयान से बाहर है। दावा ना कर ए मोइन कि दीवान ये अनमोल है, अभी तो मार्फत का मैंने एक पन्ना भी नहीं पढ़ा। गर कोशिश से हजार खत भी मोइन लिखे, एक लफ्ज़ राज़े इश्क का मुश्किल से बयां करे। ए मोइन, भूल कर भी यह दावा ना कर कि तेरा कलाम बड़ा ऊंचा है, अभी रब और उसके इश्क का पहला पन्ना भी नहीं खुला। अगर कोई इश्क की लाख किताबें भी पढ़ ले, इश्क का एक लफ्ज़ भी बयान नहीं कर सकता। इश्क अक्ल का मजमून नहीं। ख्वाजा साहिब अपने कलाम में बार बार यह ख्याल पुख्ता करवाते हैं कि इश्क इलाही अक्ल का मजमून नहीं है जिसे बुद्धि चतुराई से समझा जा सके। इश्क का मकाम इल्म और अक्ल दोनों से ऊंचा है। कहाँ खुलता है राज़े इश्क होशियारों पर, इस छुपे राज की मस्ती से हर दिले खुमार चमके हैं। मोइन को इश्क ने अक्लो होश से है दूर किया, तमाम वक्त ज़ाया किया बेहासिल को हासिल करने में देख। जब इश्क की राह मिली तो अक्ल चतुराई सब पीछे छूट गए। तब मालूम हुआ कि अपनी अक्ल इस्तेमाल करते हुए खुदा को पाने के जो तरीके अपनाए थे वे समय बर्बाद करने के बराबर थे, क्योंकि अक्ल से हासिल किया गया इल्म इश्क के रास्ते में रुकावट ही पैदा करता है। किसी को चाहे कितना भी ज्ञान हो, दिल में जब तक इश्क नहीं, जुदाई का दर्द नहीं, खुदा हासिल नहीं होता। भरे हैं मेरे खजाने इल्मो अदब से, हैं फिर भी आहें सुबह की और रोना रात का। इसी ख्याल को आप अपने कलाम की सत्तावनवीं गज़ल में इस तरह फरमाते हैं। इस्लामी शरा के अनुसार मुकदमे का फ़ैसला करने वाले को मुफ्ती कहते हैं, जो किए गए कर्मों के अनुसार बुद्धि और तर्क के आधार पर फैसला करता है। लेकिन इश्क के फैसले अक्ल और तर्क से परे हैं। आप मुफ्ती से सवाल करते हैं, न माने इश्क को जो मुफ्ती, बता दे वो यह ज़रा, मरा जो कुत्ता नमक की खान में, हो गया कैसे नमक ही। वो अब कुत्ता ना रहा कि हो गया नमक, बता कि राज है क्या गर सबको नहीं यकीन। पीर खानका का हो कोई या फिर मदरसे का, न समझा कोई बात को यह राज ही रहा।
मुफ्ती से पूछो कि नमक की खान में मरा कुत्ता नमक कैसे बन गया, यानी रब से इश्क में मस्त रब का रूप कैसे हासिल कर गया। इसका जवाब अक्ल से बाहर है। आप कहते हैं कि खान गाहों के पीर से लेकर मदरसे के उस्ताद तक जिसने इश्क के राज को ना समझा उसने ज़िंदगी बर्बाद कर दी। ख्वाजा साहिब अक्ल का पर्दा दूर करने की अर्ज़ करते हैं, तू कहाँ है ए इश्क, आकर हटा दे अपना हिजाब, राह को रोके यह अक्ल जो है दरमियाँ। आबो गिल का जिस्म फंसा है कीचड़ में गधे की तरह, जबकि तबेले में मेरे बंधा है बुराके इश्क। आपने अपने कलाम में इश्क को बुराके इश्क कहा है। बुराके यानी बहिश्त का चौपाया जिस पर सवार होकर हज़रत मोहम्मद साहिब मेराज पर गए थे। आप इशारा कर रहे हैं कि मिट्टी पानी से बने इस जिस्म के साथ बंधी रूह दुनिया के दलदल में गधे की तरह फंसी है। सिर्फ इश्क का घोड़ा ही इसे दलदल से बाहर खींच सकता है और यह इश्क का घोड़ा भी मेरे पास ही बंधा है। आप फरमाते हैं कि सच्ची तरीक़त की बुनियाद इश्क है। एक बार जो इश्क की शराब में नहा लेता है, अक्ल चतुराई सब खत्म हो जाती है। नफ्स से जल गए सात आसमां के पर्दे, आबे तरीक़त से जब नहा लिया मैंने। अक्ल ने दिल में जो बात डाली थी, शराबे इश्क से सब कह कर दिया मैंने। रब का दीदार करने के लिए अक्ल नहीं बल्कि इश्क से भरी मजनू वाली आंख होनी चाहिए। जमाले यार नज़र आए ना अक्ल की आंख से, मोइन मजनू की नज़र से देख हुस्न लैला का। सच्चा आशिक। आशिक से पूछा जाए तो वह इश्क का एक लफ्ज़ भी बयान नहीं कर पाता। इश्क को वही समझ सकता है जिसने इश्क किया है। नुक्ताए इश्क नहीं होता तख्ती पर बयां, ए मोइन यह राज तेरे दिल के इल्म में है। सच्चे आशिक के बारे में आप कहते हैं कि उसकी मंजिल खुदा की दोस्ती हासिल करना है। ऐसी दोस्ती कि उसको दिल से याद करे, ना कि ज़ुबां से, और ज़ुबां गैर हक के जिक्र से रोकी जाए। जब यार तू मेरा है, मैं कोई गैर ना चाहूँ, गैर जो दिल मेरा ले ले, ऐसा कोई दिलदार ना चाहूँ। तेरी मोहब्बत की कसक का कांटा है जो मेरे दिल में, उसकी ही चुभन चाहूँ, मैं गुलजार ना चाहूँ।
आशिक दिल की तमाम मुरादें ख़त्म करके सिर्फ महबूब को पाने की मुराद दिल में रखता है। इसी बारे में ख्वाजा साहिब फरमाते हैं कि समरकंद के सफ़र के दौरान आपकी मुलाकात किसी नाबीना यानी अंधे दरवेश से हुई। आपने इसका कारण पूछा तो दरवेश ने फरमाया, एक बार मेरी नज़र किसी गैर पर पड़ गई। उसी वक्त आसमान से आवाज़ सुनाई दी कि हमसे मोहब्बत का दावा करता है और दूसरों को देखता है। यह सुनकर मैं बहुत शर्मिंदा हुआ और यही दुआ मांगी कि ए खुदा, जो आंख तेरे जलवे के सिवा कुछ और देखे उसे अंधा कर दे। उसी वक्त मेरी आंखों की रोशनी जाती रही। उस दिन से मैं बड़े आराम से सिर्फ खुदा की इबादत में मशगूल हूँ। देखने वालों को यह नज़र आता है कि मैं अंधा हूँ, पर मेरा दिल खुदा के नूर से ऐसा रोशन है कि अब मुझे किसी और रोशनी की ज़रूरत नहीं। मेरी आंखों के सामने उसकी अज़मत और जलाल है। ख्वाजा साहिब अपने कलाम की तिरसठवीं गज़ल में बड़ी खूबसूरती से आशिक के जज्बात बयान करते हैं। राज तेरे किसी गैर पे क्यों खोलूं, तू जो जाने मैं जानूं, इजहार ना चाहूं। गैरों का मेरे दिल में मुश्किल है गुजर होना, एक तेरे सिवा मैं कोई यार ना चाहूं। खून पीता हूं हाथों से तेरे मगर खुश हूं, तेरे लिए ए दिलबर मैं कोई आज़ार ना चाहूं। मैं मैं नहीं पीता कि तू है मेरा साकी, मगर जिस्म की एक रग भी मैं होश में ना चाहूं। मैं नहीं चाहता कि मेरे और तेरे इश्क का राज किसी को पता चले। मैं नहीं चाहता कि मेरे दिल में किसी और का ख्याल भी आए। मुझे तेरे भेजे हुए दुख भी प्यारे लगते हैं, क्योंकि मैं तेरी रज़ा में राज़ी हूँ और किसी हालत में तुझे नाराज़ नहीं करना चाहता। मैं चाहता हूँ कि तेरे इश्क में इस तरह खो जाऊं कि मेरी एक रग भी होश में ना रहे। सच्चा आशिक जब इश्क के सरूर में डूब जाता है तो उसके लिए हर तरह की ख्वाहिश, तमन्ना, दुनिया की दोस्ती बेमायने हो जाती है। आशिक तेरा गैरों से कैसे यारी कर सकता है? मैं तो कौसरे जन्नत का गुलजार भी ना चाहूं, फरिश्तों की ना हूरों की, ना ख्वाहिश अर्श की मुझे, ये सब ना चाहूं कि इश्क में हूं मैं मुब्तला। गाफिल तलब रखे दुनिया की, आकिल चाहे आकबत, मैं आशिक बेदिल हूँ, सिवाय यार के कुछ और ना चाहूँ।
आशिक कहता है कि मुझे बहिश्त और जन्नत या फिर हूरों और फरिश्तों की कोई चाह नहीं, मेरे अंदर इश्क की सच्ची तड़प है। दुनिया में बेसमझ लोग चाहे दुनिया के सुख मांगते हैं, अक्लमंद लोग पर लोक का सुख चाहते हैं, लेकिन आशिक अपने यार के सिवा और कुछ नहीं चाहता। ए वाइज, तू क्या जाने, बुलाएं सो जन्नतें मुझको, कि आशिक यार से मिलने के सिवा दिल में और कोई जगह क्यों रखे। आशिक दुनिया की मान बढ़ाई, राजपाट नहीं चाहता, यहाँ तक कि अपनी खुदी भी खत्म कर देता है। हस्ती को छोड़ अपनी, छोड़ मोइन ये रुतबे, जिसमें ना समाए सर वो दस्तार ना चाहूँ। इसी ख्याल को आप अपने कलाम में इस तरह भी फरमाते हैं, ज़मीन पर शहबाज हूँ इश्क का, दाना चुगने वाला मुर्ग नहीं, शिकार इश्क का करने बादशाह के हाथ से उड़ा हूँ। क्योंकि रूह तो रब से इश्क करने के मकसद से इस कायनात में आया शाहबाज है, इसे किसी दूसरी चीज़ की ओर नज़र उठाकर देखने में कोई दिलचस्पी नहीं। आपने अपने कलाम में जगह जगह आशिक की बेबसी का जिक्र किया है। ए यार, दीदारे हुस्न का तलबगार हूँ मैं, मकसद मेरा है तू, तुझे ही देखता हूँ मैं। आंखें मेरी हैं तेरे ही दीदार के लिए, गर रुख न दिखाए तू, दर तेरा देखता हूँ मैं। देखूं जो तुझको राह में मर जाऊं वहीं, मौत से तो खूब है कि तुझे देखता रहूं मैं। तेरा विसाल चाहता है आज ही मोइन, कयामत तक इंतज़ार का सब्र नहीं रखता मैं। तेरे दीद की उम्मीद पे गुजार दी है उम्र, ना देख पाऊं गर तुझे तो ये उम्र ना चाहूं। आप कलाम में फरमाते हैं कि हर तरफ तुझे ही ढूंढता हूं, तू ना दिखाई दे तो नज़र तेरे दर पर टिकी रहती है। मैं इसी वक्त तेरा विसाल चाहता हूँ, कयामत तक इंतज़ार करने का मुझ में सब्र नहीं है। अगर तेरा दीदार ना हो तो मुझे उम्र की भी चाहत नहीं है। इश्क की खुमारी में आशिक उस हालत में पहुंच जाता है जहां ना कोई तरतीब, ना उसूल, ना कोई बाकायदगी होती है। वह पुकार उठता है कि मेरा एक कदम एक पर्दा तो क्या, सात आसमानों हजारों मंजिलों को चीर कर तुझ तक पहुंच सकता है। तेरे शराबे इश्क की खुमारी में मैं बेखबर और मस्त हूँ, जब से हुस्न तेरा देखा उसी का है ये फुसूं। छुपा रहे तू चाहे जितने भी पर्दों में, लगाऊं एक नारा तो सारे पर्दे फाड़ दूं। पर्दा ना हो दरमियां तो फिर रुकावट क्या, फैला दूं जो पंख अपने तो सात आसमां पे जा पहुंचूं। सात आसमां तो क्या, जाऊं इससे भी ऊंचे अर्श पर, हजार मंजिलें तय करूं गर एक कदम बढ़ाऊं। आशिक के लिए माशूक ही उसके दिल का राजदार है। आप कहते हैं कि इश्क की ज़ुबानें, यानी मेरे माशूक, मेरे खुदा ने इश्क के जो गहरे राज बयां किए, मैं वो कैसे बता सकता हूँ जब लोग इश्क से ही महरम नहीं हैं। माशूक ही दिल का नुक्ता और दिल का दायरा है। ए दिल, तू राजदार एक ही दिलबर बेमिसाल का है, गर तीर मौत का आए तू ही निशाना उसका है। बदन है दायरा, है दरमियाँ इसके नुक्ता दिल का, मेरा दिल हो दायरा तो तू ही नुक्ता, तू ही दायरा है। इश्क नज़र करम है। हालांकि हक की राह पर चलने वाले आशिक को खुदा से इश्क के लिए पूरी कोशिश करनी पड़ती है, लेकिन इश्क खुदा की नज़र करम है। कुरान शरीफ में खुदा को रहमानुल रहीम कहा गया है, यानी वो खुदा जो मेहरबान है, हमेशा रहमत बख्शता है। ख्वाजा साहिब फरमाते हैं, खुदा जब यह चाहता है कि अपने बंदों में से किसी को अपनी दोस्ती का ऊंचा ओहदा दे तो उस पर अपनी मोहब्बत को गालिब कर देता है। आपने अपने कलाम में लिखा है, तेरे दरियाए करम से ही है नमी आलम में, तेरे कदमों की गर्द से ही है हस्ती खाके आदम में। ए कायनात के बादशाह, ए मालिक दो जहां के, कायम है सारा आलम तेरे ही तुफैल से। तू खुद ही है मरकज़ सारे वजूद का, कायम है जहां तेरे ही नूरो मेहर से। सारी कायनात खुदा की रहमत के कारण ही वजूद में आई है। इंसान भी उसकी रहमत की मीनाकारी है। रब इश्क करना चाहता था, अपनी दया मेहर की बरखा करना चाहता था, इसलिए उसने कायनात और इंसान की रचना की। यह कायनात और इंसानी जामा दोनों रब के लिए इश्क करने और रहमत करने के बहाने थे। इसलिए ख्वाजा साहिब कहते हैं कि उसकी रहमत की तरफ देख, अपने ऐबों पापों को ना देख। रह न जाएं होठ प्यासे कहीं गुनाहों की वादी में, ठाठे मार रहा हर तरफ समंदर उसकी रहमत का। तू समंदर रहमत का, हूँ पापी गुनाहगार मैं, बख्श दे खताएं मेरी, ओ गुनाहगारों के रहनुमा। नेकी बदी का मामला सब तुझसे है, बख्शता है नेमतें तू बिन मांगे भी। खुदा की दया मेहर कभी अच्छे बुरे में फ़र्क नहीं करती।
यह उसी तरह है जैसे सूरज का स्वभाव है हर एक को रोशनी और तेज देना। हर रूह में उसका नूर है। कई तरह की कमियां होते हुए भी हर रूह खुदा की रहमत की बराबर हकदार है। खुदा की नज़र करम के बारे में आपने एक मजलिस में फरमाया, एक दरवेश रोज़ाना यह कहते थे कि हर कोई अपने किसी न किसी काम में लगा हुआ है, मगर मुझको कोई काम नहीं। मुझसे अब तक यह भी ना हो सका कि मैं अपने आप को खुदा पर कुर्बान कर दूं। मैं अपने आप से ऐसा कभी ना कर पाऊंगा, क्योंकि जब उसके दिल में मेरे लिए मोहब्बत पैदा होगी तो वह खुद ही मुझे अपने पास बुलाएगा। खुदा पर अपना पूरा भरोसा जाहिर करते हुए आप कहते हैं, क्यों करूं गम हर सांस में कि उम्र को करता है ये कम, है दिलों जां पे मेहरो करम हर लम्हा तेरा। उम्मीद है कयामत के दिन होगा ना हिसाब, मोइन उस पे है मुनस्सिर रियायत मेरे गुनाहों में। इस्लाम में ऐसा माना जाता है कि कयामत वाले दिन सभी के कर्मों का हिसाब किताब किया जाएगा। आप कहते हैं कि जिसके दिल में उसकी रहमत का यकीन हो जाता है वह रब से विसाल की कोशिश करने लगता है और उसकी रहमत का हकदार बन जाता है। मिले दोज़ख से रिहाई का परवाना जिसको, बंदा गुलाम है उसका, लिखा खत जिसकी कलम से। दुनिया वाले कहते हैं कि रब से विसाल हासिल करना मुश्किल है, लेकिन रब के आशिकों के लिए उसकी रहमत से काम आसान हो जाता है। खल्क कहती है कि यह रास्ता है बहुत दुश्वार, मैं गया जिस राह पर फज़ले रब्बानी हुआ। खुदा की तारीफ़। जैसा कि आप पहले बयान कर चुके हैं कि खुदा की रहमत के कारण कायनात वजूद में आई और इंसान भी खुदा के रहमो करम की मीनाकारी है, इसीलिए कायनात का ज़र्रा ज़र्रा खुदा की तारीफ़ कर रहा है। कुरान शरीफ भी खुदा की सिफत से शुरू होती है। आफताब बन नूर तेरा जब से हुआ ज़ाहिर जहां में, ज़ाहिरो बातिन के ज़र्रे ज़र्रे करते हैं सिफत तेरी बयां। तेरी कुर्बत के महल में गर तेरी तारीफ़ को इतना ऊंचा मकाम ना मिलता तो कुरान के अल्फाज की शुरुआत तेरी तारीफ़ से कैसे होती। एक वो तारीफ़ है जो ज़ुबान से की जाती है, लफ्ज़ों से की जाती है। हमारे मजहबी ग्रंथ ऐसी हमद से भरे हुए हैं, लेकिन एक ऐसी तारीफ़ भी है जो रूह की ज़ुबान से होती है। तारीफ़ खुदा की ऐसी कि मोती से पुरजान नज़र आए, वो मीठी ऐसी कि ज़ुबाने जां मिठास से भर जाए। तारीफ़ उसकी बयां करूं दिलो जां से हरदम, सौ सौ शुक्र गर दिलो जां से वो बयां हो जाए। खुदा की तारीफ़ रूह में मिठास भर देती है। खुशकिस्मत हैं वो जिन्हें रूह की ज़ुबान से तारीफ़ का मौका मिलता है। इसकी वजह बताते हुए आप कहते हैं, तारीफ़ उसकी ऐसी जो पाक मकां के गुलिस्तां में ले जाए, जान की छत से अर्श की छत तक ले जाए। तारीफ़ उसकी ऐसी जैसे इज़्ज़त का साया हुमा का वो कर दे, जां के आशियाने से बारगाहे अल्लाह की बुलंदी तक ले जाए। आपने जान की छत से अर्श की छत तक, जां के आशियाने से बारगाहे अल्लाह की बुलंदी तक लफ्ज़ों का इस्तेमाल किया है। आप यहाँ रूह के सफ़र की ओर इशारा कर रहे हैं, जो गैबी आवाज़ सुनकर यानी आवाज़ हक सुनकर मंजिल मकसूद की तरफ बढ़ती है। आप फरमाते हैं, जैसे इज़्ज़त का साया हुमा का वो कर दे। ऐसा माना जाता है कि जिस पर हुमा पंछी का साया पड़ जाए उसकी किस्मत बदल जाती है, वह कंगाल से बादशाह बन जाता है। इसी तरह खुदा की तारीफ़ इंसान की किस्मत बदल देती है, खुदा से विसाल का ज़रिया बनती है। लेकिन इस मकाम पर पहुंचकर रूह के पास खुदा की तारीफ़ के लिए ना लफ्ज़ होते हैं ना ताकत होती है। ख्वाजा साहिब कहते हैं कि जब मुझे अपनी किस्मत का राज पता चला तो मालूम हुआ कि मेरी रूह को शुरू से ही खुदा की तारीफ़ की नेमत बख्शी गई थी। मेरी किस्मत का कुर्रा जब अज़ल के दिन डाला गया, राज खुला तो मिली नियामत तेरी तारीफ़ की अपने जिस्मो जां में। लेकिन आखिर में आप कहते हैं कि कितनी भी कोशिश क्यों ना कर ली जाए, खुदा की तारीफ़ बयान नहीं की जा सकती, यह लफ्ज़ों से परे है। यही बेहतर है कि बेजुबां होकर रूह से उसकी तारीफ़ करूं। तेरी तारीफ़ करने वाले अगर आसमां और ज़मीं एक कर दें तो भी तेरी शान और रुतबा ना कर पाएं बयां। मोइन मिस्की गूंगा हुआ तारीफ़ करने से रहा है, यही बेहतर करूं तारीफ़ तेरी बेजुबां। अहले रज़ा। आशिकी का असूल है कि आशिक हमेशा महबूब की रज़ा में राज़ी रहता है, क्योंकि जो कुछ हो रहा है उसकी रज़ा उसके हुक्म से हो रहा है। सारी कायनात उसकी रज़ा का खेल है। सूफियों में दो तरह के दरवेश या फ़कीर माने गए हैं, अहले दुआ और अहले रज़ा।
अहले दुआ सिवाय रब के किसी दूसरे से कुछ नहीं मांगते। अहले रज़ा रब से भी कुछ नहीं मांगते और हमेशा उसकी रज़ा में राज़ी रहते हैं। अहले रज़ा का दर्जा अहले दुआ से बहुत ऊंचा माना गया है। मैं नहीं कहता कि नियामत चाहता हूँ या बला, चाहता हूँ हक ताला की रज़ा में मैं तो सदा, कि ना मैं सुख की उम्मीद करता हूँ ना दुख की, मैं तो सिर्फ खुदा की रज़ा में राज़ी रहना चाहता हूँ। ख्वाजा साहिब रज़ा के बारे में फरमाते हैं, एक बार किसी आशिक ने इश्क खुदा की मस्ती में कहा कि अगर मैं चाहूँ तो सातों ज़मीनों को उलट दूँ, क्योंकि उसने मुझे देख लिया है, मगर मैंने यह कभी नहीं चाहा कि मैं उसे देखूं, क्योंकि अपने आप को उसकी गुलामी में दे दिया तो गुलाम का आरज़ू से क्या काम। अहले रज़ा के नज़रिए से ख्वाजा साहिब की कलाम की 101वीं गज़ल की खास जगह है। मैं नहीं कहता अनल हक, यार कहता है कि कह, जब नहीं कहता हूँ मैं, दिलदार कहता है कि कह। जो ना कहना चाहिए था इबादत खाने में जाहिदों के सामने, बेतहाशा बर सरे बाजार कहता है कि कह। मैंने पूछा, इस जहां में राज़े दिल किससे कहूँ, महरमे दिल ही नहीं जब दरो दीवार कहते हैं कि कह। आप फरमाते हैं कि रब की रज़ा सबसे ऊपर है। मेरा माशूक मुझसे जो खेल खिलाता है मैं खेलता हूँ। कभी कहता है होठ सिल्ले, तो कभी कहता है कि अनल हक का नारा लगा दे। कभी कहता है कि जो राज जपियों तपियों को नहीं मालूम उन्हें सरे आम बयान कर दे। कभी यह भी कह देता है कि ये राज कोई ना सुने तो दरो दीवार को ही बता दे। आशिक कहता है कि मैं उस गेंद की तरह हूं जिसे घोड़े पर सवार शहंशाह अपनी छड़ी से जिधर चाहे ठोकर मारता है, साथ ही हिदायत देता है कि मैं किसी तरह की कोई शिकायत ना करूं, इसलिए रज़ा में ही राज़ी रहना बेहतर है। मैं गेंद हूं तू चौगान, मैं सवारी हूं तू बादशाह, हर तरफ दौड़ाता है फिर कहता है ज़ुबान ना हिला। रज़ा के बारे में मंसूर हल्लाज का हवाला देते हुए ख्वाजा साहिब ने फरमाया है, मंसूर से पूछा गया कि इश्क में पूरा उतरने के लिए क्या करना चाहिए। आपने कहा, जिससे तुम इश्क करते हो अगर उसकी तरफ से तुम पर जुल्म सितम किया जाए वह तमाम मुसीबतें उसकी तरफ से तुम पर आएं, तब भी इश्क पर कायम रहो और जो मर्ज़ी माशूक की है उसी को अपनी मर्ज़ी बना लो और इस इश्क में ऐसे खो जाओ कि अपने आप पर होने वाले जुल्म की तुम्हें खबर भी ना होने पाए। यही इश्क में पूरा उतरने का दर्जा है। हिज्र का दर्द। आशिक के दिल में जैसे जैसे इश्क इलाही की गहराई बढ़ती जाती है, हिज्र का दर्द, जुदाई की पीड़ा बढ़ती जाती है। यह दर्द इतना ज़बरदस्त होता है कि इसकी आग से तशबीह दी गई है। इसीलिए जुदाई के दर्द को मोहब्बत की आग कहा गया है। जैसे आग सब कुछ जलाकर ख़त्म कर देती है, मोहब्बत की आग आशिक की हस्ती ख़त्म कर देती है, उसकी खुदी को जला देती है। गरीब नवाज ने आशिक के दिल को एक ऐसा आतिश कदाए मोहब्बत यानी प्रेम का अग्नि कुंड बताया है, जिसमें जो चीज़ आती है जल जाती है, क्योंकि किसी भी तरह की आग इतनी तेज़ नहीं जितनी की जुदाई की आग होती है। आपने फरमाया, एक रात हज़रत राबिया बसरी पर ऐसी इश्क हकीकी की कैफियत छाई हुई थी कि आप बेचैन हो गई और ज़ोर ज़ोर से मैं जली मैं जली पुकारने लगी। जब बसरा के लोगों को पता चला तो वे घरों से पानी के मटके लेकर दौड़े। उस वक्त एक बुज़ुर्ग वहां मौजूद थे। उन्होंने कहा, क्या नादानी करते हो? यह आग दुनिया की आग नहीं है जो पानी से बुझ जाए, बल्कि यह आग तो इश्क खुदा की है। यह आग जिसके दिल में पैदा हो जाती है कभी नहीं जाती। इस वक्त आग की लौ ज़्यादा तेज़ हो गई है और राबिया बसरी में इसे बर्दाश्त करने की ताकत नहीं है, इसलिए वह पुकार रही है। अपनी चौदहवीं गज़ल में ख्वाजा साहिब ने बड़े खूबसूरत अंदाज में जुदाई का दर्द बयान किया है। जिसके अंदर खुदा का इश्क पैदा हो जाता है वह जुदाई में तड़पता है। आतिशे इश्क से मेरे जिस्मो जां जल गए, आह जब निकली तो तालू और ज़ुबां जल गए। दोज़ख की आग से भी बढ़कर है आग जुदाई की, उफ इस आग से ज़ाहिर बातिन सब जल गए। नियामतें दोनों जहां की चाहता था मेरा दिल, आग ऐसी भड़की कि यहाँ वहाँ सब जल गए। इश्के यार के सहरा में प्यासा हूँ दीदार का, प्यास की आतिश ऐसी भड़की जिस्मो जां रूह सब जल गए। सैकड़ों पर्दे पड़े थे मेरे और उसके दरमियां, मेरी आह की एक चिंगारी से सब जल गए।
जुदाई की आग दिल में समाई लोक परलोक की हर तमन्ना, हर ख्वाहिश, आशिक माशूक के बीच के हर पर्दे को जलाकर राख कर देती है। एक और जगह ख्वाजा साहिब हिज्र का दर्द इस तरह बयान करते हैं, मैंने आंखों से अश्क बहाए कि आग बुझ जाए, लेकिन अश्क मेरे भरे थे खून से, आग और भड़क उठी। चाहता था भरूं आह कि गमे दिल हो जाए कम, मगर जिस्म से जब आग भड़की चांद तारे जल गए। जुदाई की आग को बुझाने के लिए मैंने आंसुओं की झड़ी लगा दी, लेकिन खून के भरे आंसुओं से आग और भड़क उठी। मैंने दिल की तपिश बुझाने के लिए आहें भरनी शुरू की तो उन आहों से आग की लपटें आसमान तक पहुंच गई। जिसके दिल में जुदाई की तड़प पैदा हो जाती है, उसके रोम रोम से इलाही इश्क की ही बू आती है। आतिशे इश्क जो जलती है मोइन की जां में, बू उसी की तो इस दिल जले से आए है। मोहब्बत की आग बर्दाश्त करता हुआ आशिक इश्क के कई दौर, कई मंजिलों से गुजरता है। चिश्तिया सूफियों ने इश्क की आम तौर पर पांच मंजिलें बताई हैं। पहली, फुकदाने कल्ब। अरबी ज़ुबान में एक जानी मानी कहावत है, जिसने अपना दिल नहीं लुटाया वह आशिक नहीं कहलाता। यह वह दौर है जब आशिक अपना दिल खो बैठता है। आशिक के चेहरे पर शिकन और आंखों में अश्क होते हैं। हो सकता है कि दिन में वह लोगों से अपने जज्बात छुपाए, पर रात को खुदा की याद में अश्क बहाता है। उसके गम में बहाता हूं मैं अश्क हर रात, कि उन्हीं अश्कों में हुस्न यार का नजर आए है। दूसरी, तसस्सुफ। अपने माशूक से जुदा आशिक इश्क के गम में डूबा रहता है, दिल खामोशी इख्तियार कर लेता है। तेरे इश्क में जख्मी हुआ है दिल ऐसा, कि दिल की जुबां से हो ना बयां गम ऐसा। तीसरी, वज्द। यह अंदरूनी मस्ती की हालत का ऐसा दौर है जिसे लफ्ज़ों में बयान करना मुश्किल है। हाफिज़ ने इसे गैब की ज़ुबां कहा है। हुआ दीवाना फिर कहाँ होशो अक्ल रहे, गर यार की तरफ से हु हक के जाम इसी तरह आते रहें। आशिक के लिए सारी कायनात सिमट जाती है और वह पूरे आलम से बेखबर हो जाता है। इस दौर में मोहब्बत इस कदर छा जाती है कि महबूब के सिवा और कुछ नज़र नहीं आता। उसकी हालत दीवानों जैसी हो जाती है।
चौथी, बेसब्री। इस दौर में दिल का दर्द बढ़ जाता है, बेचैनी और मदहोशी छा जाती है। इश्क की ऐसी आग हर चीज़ को जला देती है। जुदाई का गम दोज़ख की आग से भी बढ़कर माना गया है। आग दोज़ख की जलाती है खाल गुनहगारों की, मगर हिज्र की आग में मग्ज हड्डियों के भी जल गए। दोज़ख की आग तो गुनहगारों की चमड़ी ही जलाती है, लेकिन जुदाई की आग तो हड्डियों को अंदर तक जलाकर राख कर देती है। ऐसी हालत में आशिक के दिल से जो पुकार उठती है, ख्वाजा साहिब ने उसको बड़े खूबसूरत लफ्ज़ों में बयान किया है। जां अपनी तड़पती है उम्मीदे वसल में, तेरे ही दम से आती है सांस इस दम में। जन्नत में भी ना पाएगा चैन यह बेकरार दिल, चैन इस दिल का तेरे दीदार के इनाम में है। पांचवी, सयानत। आशिक की वो हालत हो जाती है जिसमें कुछ नज़र नहीं आता, होश नहीं रहता, इज्जत व ज़िल्लत उठ जाती है। हूँ मैं गुमनामी के रास्ते पर, हस्ती नहीं बाकी कोई। बेनियाजी की बिजली कुछ ऐसी गिरी, नामो निशान सब जल गए। माशूक की खुशबू आशिक को जिंदा रखती है। आ रही बू कहाँ से कि रूह और दिल मस्त हैं। बड़े नाज से सबा यार के कूचे से आई है कि खुशबू यार की ज़मी आसमां से आई है। एक और जगह आप फरमाते हैं कि जिस मंजिल पर तपसी, त्यागी और हठी हजार कोशिश करके भी नहीं पहुंच सकते, आशिक आहों के सहारे वहां पहुंच जाता है। पहुंचा है कोई जाहिद जहां लाख कोशिश के बाद, पहुंचा है कोई जाहिद जहां लाख कोशिश के बाद, मस्ताना शराबे इश्क का एक आह में वहां पहुंच जाए। जब आशिक माशूक की याद में आंसू बहाता है, सारी रात आहें भर भर कर गुजारता है, दीवानों जैसी हालत हो जाती है, दुनिया से उसका दिल उठ जाता है। ऐसी हालत में हिज्र के दर्द का इनाम भी उसे बाकमाल मिलता है। यही दर्द माशूक से विसाल का जरिया बनता है। रिश्ताए जां को किया हिज्र की कैंची ने जुदा, वसल की उम्मीद का पैबंद आखिर लग गया। खुदी से खुदा तक। पूछा मैंने तेरा वसल किसको होता है, कहा, जुदा हुआ जो खुद से उसको होता है। खुदी से खुदा तक के इस सफ़र में अपनी खुदी की कुर्बानी देनी पड़ती है। अपनी हस्ती को नीस्तो नाबूद करना पड़ता है। ख्वाजा साहिब ने एक मजलिस में फरमाया, एक बुज़ुर्ग कहा करते थे, जब से मैंने खुदा से मोहब्बत की, तब से इस दुनिया को अपना दुश्मन जाना और उससे दूर हो गया। यहाँ तक कि खुदा की दोस्ती में मैं ऐसा गुम हुआ कि मुझे अपने आप से भी दुश्मनी हो गई, क्योंकि दीदार महबूब की राह में ज़िंदगी थी, इसलिए मैं मौत से दोस्ती करने लगा। आप जिस खुदी का पर्दा चाक करने के लिए कह रहे हैं, वह क्या है? अपने आप को खुदा से अलग समझना, खुदा के बजाय दुनियावी चीज़ों को अपना समझना, यह समझना कि जो मेरी ज़िंदगी में हो रहा है, मैं कर रहा हूँ। खुदा के बताए तरीकों के बजाय अपने मनचाहे तरीकों से उसे ढूंढना खुद ही कहलाता है। यानी हर वक्त मैं मेरी का ख्याल खुदी है। जब तक खुदी का पर्दा नहीं हटता, खुदा से विसाल हासिल नहीं हो सकता। आपने अपने कलाम में तरह तरह से खुदी का भाव दोहराया है। हर दिशा, हर कोने में ढूंढ रहा हूं तुझको, रखेगा कब तक मुझे अपनी जुस्तजू में ये बता। आशिक कहता है कि हर दिशा में तेरी खोज कर रहा हूं, मैं कब तक इस तरह भटकता रहूंगा। उसे जवाब मिलता है, बोला बेपर्दा हूं मैं, पर्दा गर है तो तेरा ही, वजह बना है सब पर्दों का वजूद अपना ही तेरा। नकाबे हस्ती को तू अपने दरमियां से हटा, तो देख होता है कैसे हुस्नो जमाल फिर पैदा। गर तू चाहे देखना नूर का जलवा, मोइन अपने हसीन वजूद से नकाबे हस्ती तो उठा। खुदा का नूर इस दिल के अंदर है, पर खुदी की मैल के कारण वह नूर दिखाई नहीं देता। दिल के आईने में अपना हुस्न दिखलाता है दोस्त, तेरे जिस्म का जंग ही है हिजाब तेरे चश्माए जां पे। ख्वाजा साहिब एक और जगह फरमाते हैं कि दिल को दुनिया की दौलत और रिश्ते नाते, दोस्तों की मोहब्बत से खाली करने से ही खुदा उस दिल में आकर बसता है। चाहिए कि पहले करें दुनिया की दौलत को फना, हुस्न महबूब का फिर दिल में नजर आता है। निकल जाती है जब गैरों की मोहब्बत दिल से, तो रहमते खुदा का समंदर उसमें उतर आता है। खुदा तक पहुंचने का जरिया उससे इश्क है, क्योंकि खुदा का दीदार जिस्म नहीं बल्कि रूह करती है। इसलिए अपने जिस्म का छिलका चीरकर अपनी रूह तक पहुंचने की ज़रूरत है।
गुजर अपने वजूद से गर है तलब खुदा की, सिवा तेरे वजूद के तेरा कोई हिजाब नहीं। गुजर इस जिल्दे बदन से ताकि तू अपनी रूह को देख, तख्तिए रूह के अलावा कोई किताब नहीं। असलियत यह है कि खुदा का राज इस जिस्म में छुपा है, क्योंकि जिस रूह को खुदा से विसाल हासिल करना है वह इसी जिस्म में है। इसलिए खुदा को अपने अंदर ढूंढने की ज़रूरत है। बोले वो, कब तक फिरोगे हर तरफ ए मोइन, ढूंढो खुद में तब जानो कि बेनिशां वो कौन है। जिस्म की चट्टान में यह चश्माए दिल है छुपा, तोड़ दे इस पत्थर की चट्टान को तेशा उठा। है छुपा आबे हयात तेरी हस्ती के अंधेरे में, बन के मछली आबे हयात में खुद को दे बहा। खुदी का बीच में आना उसी तरह है जैसे चांद और सूरज के बीच में धरती के आने से ग्रहण लगता है। इस शरीर में आकर इंसान में खुदी का भाव आ जाता है। ग्रहण है मुझ पे तो यह कसूर आफताब का नहीं है कि ये जिसमें खाकी मेरा दरमियां होता है। जो रूहानी तरक्की खुदी को ख़त्म करने से होती है वह सैकड़ों साल नमाज पढ़ने और रोज़े रखने से नहीं होती। गर एक लम्हा हस्ती से गुजरे बेहतर है उन सौ सालों से जिसमें तू पढ़े रात को नमाज और दिन में रोज़ा रखे। एक कहावत है, खुदी है तो खुदा नहीं, खुदा है तो खुदी नहीं। खुदा के दीदार के लिए अपने गुरूर को ख़त्म करना ज़रूरी है। यहाँ कोई अक्ल और चालाकी काम नहीं आती। उठा दे गर तू दिल से नकाब अपने दावे का, तो देखे आईनाए दिल में जमाल मौला का। तोड़ दे शीशाए गुरूर लानत के पत्थरों से, बहा दे इश्क की गली में गुरूर हस्ती का। इन दो शेरों में आप कहते हैं कि सिर्फ दुनिया की चीज़ों की हवस और लालच से ही नहीं, अपनी नेकनामी और बदनामी, इज्जत और बेइज्जती के ख्याल से भी ऊपर उठना पड़ता है। अपने को फना किए बिना महबूब का दीदार नहीं होता। सूफ़ी दरवेशों ने इसे फना फ़ी अल्लाह बका बिल्ला का नाम दिया है, यानी जो रूह अपने को अल्लाह में फना कर देती है वह लाफानी ज़िंदगी यानी अमर जीवन पा लेती है। कहाँ है समझ आकिलों को कि फना में है बका, अक्ल के नुकसान में ही उनका नफ़ा है छुपा। फना हो पहले गर तलब है बका की तुझे, फना ना हो जब तक तू मिले ना राह का पता। एक और गज़ल में आप यही ख्याल दोहराते हैं। रूह रब से पूछती है, राहे इश्क पर चलने वालों का कुछ तो पता बता मुझको, शायद मेरा गुमराह दिल आ जाए हक की राह पर। इस भूले भटके को इश्क की राह के बारे में कुछ तो बता, ताकि वह भी रब से विसाल हासिल कर सके। रूह को जवाब मिलता है, पर्दाए हस्ती गर जला दे तू ला इल्लाह की आग से, तो बेहिजाब नूर इल्लल्लाह का उसी दम हो जाए जाहिर। कि पहले इश्क का सबक पढ़। कुरान शरीफ की आयत है ला इल्लाह इल अल्लाह। इसका मतलब है कि नहीं कोई अल्लाह सिवाय अल्लाह के, यानी जो कोई एक अल्लाह के सिवाय दूसरी हर चीज़ से अपना मोह ख़त्म कर देता है, अपनी हस्ती अपने वजूद से आज़ाद हो जाता है, उसे रब का दीदार होता है। सच्चे आशिक की कुर्बानी को ख्वाजा साहिब ने इश्क के कासिद यानी दूत और आशिक की गुफ्तगू के रूप में खूबसूरत लफ्ज़ों में बयान किया है। मैंने कहा, क्या पेश करूं ए इश्क के कासिद? उसने कहा, खुराक दिले राह की तू पेश कर, शराब अश्कों की और जिगर का कबाब ला, साथ में दर्द भी ला जो निकले आह बनकर। तोहफा किया जो पेश उसने आगोश में ले लिया, जैसे कशिश मिकनातीस की खींचे है अपनी ओर। मिकनातीस यानी चुंबक। ख्वाजा साहिब अपना तजर्बा बताते हैं कि जैसे सांप अपनी केंचुली उतारता है, उसी तरह जब मैं अपनी हस्ती से बाहर निकला तो मैंने देखा कि आशिक, माशूक और इश्क सब एक ही हैं, यानी आलिम तौहीद की हालत में सब एक हैं। यही बात आप अपने कलाम में दोहराते हैं। हकीकत की नज़र से गर तू अपने जिस्मों जां देखे तो हर एक चीज़ के वजूद का सबब तू खुद देखे। तेरी तिनके सी यह हस्ती मिसाले आतिशे मूसा बन जाए, जो दूर कर दे सर से खुदी की जुल्मत, नूर तू खुद में अयां देखे। अगर हक की निगाह से यानी रूह की आंख से देखे तो इस कायनात की असलियत सामने आ जाएगी। अगर तू अपनी नाचीज़ हस्ती को मूसा की तरह जलाकर राख कर दे, अपनी खुदी को ख़त्म कर दे, तो तू खुदा के नूर से भर जाएगा।
आप कहते हैं कि सच्चे आशिक के दिल में दर्द और फरियाद उस वक्त तक रहती है जब तक दोस्त का दीदार ना हो जाए। जब खुदा की दोस्ती हासिल हो जाए तो किसी किस्म का दर्द नहीं रहता। जैसे कि जब तक दरिया बहता है उसके बहने की आवाज़ हमको सुनाई देती है, और जब वह अपनी मंजिल यानी समंदर में मिल जाता है तो उसकी आवाज़ खत्म हो जाती है। यही हाल आशिक का है। जब वह अपने अंदर महबूब का दीदार कर लेता है तो उसे खामोशी व आराम हासिल हो जाता है। फरियाद व शोर हरगिज नहीं रहता। शोर था सैलाब में जब दरिया से था जुदा, जा गिरा दरिया में जब से वो खामोश है। इसीलिए सूफी खुदा तक पहुंचने के लिए सिर्फ इश्क इलाही को ही एक जरिया मानते हैं।